अब जिन लोगों को लगता है कि BLOODLINE की स्टोरी खत्म हो चुकी है, तो मैं आपको ये बता दूं कि हो सकता है कि अनोई फैमिली से जुड़े और मेंबर्स WWE में ज्वाइन करें सून और बन जाएं BLOODLINE के न्यू मेंबर्स। इसी के साथ बहुत ही ज़्यादा सॉलिड स्टोरी लाइन कंटिन्यू आगे हो सकती है roman reigns की BLOODLINE वर्सेस Usos की BLOODLINE के साथ। तो welcome to Wrestle Mania. हम सबको पता है कि मनी इन द बैंक में हमें देखने को मिलेगा सिविल वॉर, जहां पे हमें देखने को मिलेंगे Roman Reigns and Solo Sikoa versus the Usos. अभी BLOODLINE की स्टोरी थोड़ी सी खींची जा रही है, लेकिन सूनर ये भी हो सकता है कि SoloSikoa roman Reigns को छोड़ दें और ज्वाइन कर लें अपने रियल लाइफ ब्रदर्स यानी कि जिमी और JeyUso को। अब आप बोलेंगे तो इसका मतलब क्या roman Reigns की BLOODLINE की स्टोरी ख़त्म? जी नहीं, ऐसा माना जा रहा है कि और भी ऐसे मेंबर्स हैं जो कि ज्वाइन कर सकते हैं WWE सून। सबसे पहले तो हम बात करेंगे थामिको टी फाटू के बारे में, जिन, जिनके बारे में अनाउंस किया था रिकिशी ने कि वो भी अब रेसलिंग की बुकिंग्स ले रहे हैं। अब ये भी एनोई फैमिली से जुड़े हुए हैं, तो क्या हमें ये दिख सकते हैं WWE में सून? ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। इसके अलावा तीन ऐसे मेंबर्स हैं जिनके बारे में मैं बताऊंगा इस वीडियो में। सबसे पहले मैं बात करूंगा लैंस अनोई के बारे में। अब लैंस अनोई आजकल हमें देखते हैं मेजर लीग रेसलिंग में यानी कि MLW में। वो है current MLW world tag team champion. Lance Anoa'i के फादर हैं सामो, जो कि पहले कंपीट कर चुके हैं WWE में as a member of Wild Samoans and the Head Shrinkers. WWE और NXT में पहले भी हमें कुछ मैचेस में दिख चुके हैं, लेकिन इसके बाद उन्होंने रुख किया MLW की तरफ, जहां पर वो अब हमें देखे जाते हैं as world tag team champion. बात जिस मेंबर के बारे में मैं बात करने वाला वो है jacob fatu. अब jacob fatu अगेन MLW में आज की डेट में काम करते हैं। अब इनका कॉन्ट्रैक्ट MLW के साथ कितना है ये तो मुझे नहीं पता, लेकिन वो बन सकते हैं BLOODLINE 2.0 का। अब jacob fatu इंडिपेंडेंट सर्कल में बहुत जाना माना नाम है और वो सन है सैम फाटू के। अब सैम फाटू WWE यानी कि उस टाइम की WWF में द टोंगा किड और टामा के नाम से रेसलिंग करा करते थे। इसके बाद हम बात करेंगे zilla fatu के बारे में। अब zilla fatu हैं लेजेंडरी सुपरस्टार उमागा के बेटे और उन्होंने अपना इन रिंग डेब्यू की डेट फाइनल कर ली है। वो हमें देखेंगे बुकर टी के ROW के समर ऑफ चैंपियन इवेंट में ऑन जुलाई 15। अब इस इन रिंग डेब्यू के साथ वो रेसलिंग के मैदान में उतरने वाले हैं। तो क्या हम ये माने कि वो हमें जल्द दिख सकते हैं WWE के अंदर, शायद NXT में या शायद डायरेक्ट मेन रोस्टर में, और शायद वो पार्ट बन जाए roman Reigns की BLOODLINE 2.0 का। तो ये ऐसे मेंबर्स हैं जो मुझे लगता है कि नेक्स्ट वर्जन ऑफ BLOODLINE में ज़रूर हमें देखने को मिल सकते हैं WWE में, और ये बहुत ही सॉलिड फिर से हमें देखने को मिल सकती है BLOODLINE वर्सेस BLOODLINE की story in the future in WWE। अब आपका क्या मानना है, क्या आपको लगता है कि BLOODLINE की स्टोरी यहीं ख़त्म कर देनी चाहिए कि या अभी इस स्टोरी को कंटिन्यू करना चाहिए, क्योंकि इस स्टोरी से टीआरपी तो ज़रूर मिल रही है WWE को और मर्चेंडाइज भी बहुत बिक रही है BLOODLINE की। इन सब के बारे में आपका क्या मानना है कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए, और ऐसी और इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल।